पियम मोधी नी क्रिस्मस खास छे इसाई समुधाय साथे वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधी ये वाद करी छे क्रिस्मस पर इसाई समाज ने पियम मोधी ये संबोधन करी छे इसाई समाज नी वच्चे पीयाम मोधियू पस्तित रहा हता अने आजादी निलडाई मा इसाई समाज नी भूमिका महत्वनी रही चे तेवू कहयू समाज न निर्माण मा इसाई समाज अगरेसर रहू चे इसाई समाज साथे मारू जूनू संबंध चे तेवु पन कईू अने शिक्षण साथे च्वास्तियमा इसाई समाज नू मूटू फालो चे तेवु पन वड़ा प्रधा नरेंद्र मूदी कईू आजे क्रिस्मस नू दिवस चे इसाई समाज माटे आजनू दिवस दिवाडी जे विरिते मनावामा आवे चे अने खास वड़ा प्रधा नरेंद्र मूदी इसाई समाज नू लोकू साथे वाचित करी अने तेमनी साथे वड़ा प्रधा नरेंद्र मूदी तेमनी वचे उपस सब्सका प्रयास सरकार के तोर पर हम यह सुनिशित कर रहे हैं कि विकास का फाइदा हर किसी तक पहुंचे और कोई इस से अच्छूता न रहें इसाई समुदाय के कई लोगों तक विशेश के गरीबों और वंचितों तक भी आज देश में हो रहे विकास का लाप पहुंच रहा है मुझे आद है जब हमने फिसरिस के लिए अलग मंत्राले का गठन किया तो इसाई समुदाय के बहुत सारे मचवारे भाइबेन हमारे इस कदम की सारवज़ने करूप से सराना करे मेरा भी सम्मान किया मुझे बहुत अभिनन्दन किया साथियों क्रिश्मस के इस अउसर पर मैं देश के लिए क्रिश्चन कॉम्यूनिटी के लिए एक बात जुरूर योगदान करूँगा कि आपके योगदान को भारत गर्व से स्विकार करता है इसाई समुदाय ने फ्रीडम मुव्मेंट में महत्पपुन भूमी का निभाई है फ्रीडम स्ट्रगल में क्रिश्चन कॉम्यूनिटी के कई थिंकर्स और लीडर सामील थे गांदी जी ने स्वेम बताया था कि नोन कोपरेशन मुव्मेंट की परिकल्पना सेंड स्टीफंस कॉलेज के प्रिंसिपल सुशिल कुमार रूद्र की छत्रा चाहे में रची गई थी साथियों इसाई समुदाय ने समाज को दिशा देने में निरंतर महत्वपुन भूमी का निभाई है समाज सेवा में क्रिश्चन कॉम्यूनिटी बढ़ चटकर हिस्सा लेती है और आपकी कॉम्यूनिटी गरीबों और बंचीतों की सेवा के लिए हमेशा आगे रहती है एजुकेशन और हिल्ट कैर जैसे महत्वपुन खेतर में आज भी पूरे भारत में इसाय समुदाय के संस्थान बहुत बड़ा योगदान दे रहे है फ्रेंट्स 2047 तक विश्चिद भारत बनाने का जो लक्ष है इस लक्ष के साथ हम अपनी विकास यात्रा को तेज गती से आगे बढ़ा रहे है लगातार कोशिश कर रहे है इस विकास यात्रा में हमारे सबसे महत्वपुन साथी अगर कोई है तो वो हमारे युवा है निरंतर विकास के लिए ये बहुत आवश्चक है कि हमारे युवा फिजिकली, मेंटली और इमोशनली फीट और हिल्दी रहे है इस उद्देश से चलाए जा रहे कई अभ्यान जैसे फिट इंडिया, मिलेट्स का उपयोग, नूट्रेशन पर फोकस, मेंटल हेल्द के परती जागरुकता और ड्रस्क के खिलाब अभ्यान, जनांदोलन बन चुके है मैं क्रिश्चिन कम्यूनिटी के लीडर से विशेश कर, जो एजुकेशन और हेल्टकर इंस्टिटिशन से जुड़े है उनसे आगर करूँगा, कि वो इन विश्चिन के प्रती लोगों को और जागरुक बनाएं साथियों, क्रिश्पस पर गिप्स उभार देने की परंपरा है मुझे भी बहुत ही पवित्र तुभा मिला भी और इसलिए इस अवसर पर हम ये विचार करें कि कैसे हम आने वाली पीडियों को एक बेटर प्लेनेट का उपहार दे सकते है सस्टेनेबिलिटी आज के समय की जरुवत है लिविंग ए सस्टेनेबल लाइफस्टाइल ये मिशन लाइब का सेंटरल मेसेज है एक ऐसा इंटरनेशनल मूवमेंट है जिसका नेत्रुत्व भारत कर रहा है यह अभ्यान प्रो प्लेनेट पीपल को प्रो प्लेनेट लाइफस्टाइल अपनाने के लिए प्रेरित करता है और भी संपर जी ने जो छोटी किताब में ग्रीन कलर लाने के लिए कहा है न उसका यह भी एक रास्ता है और उधारन के लिए रियूजिंग और रिसाइक्लिंग बायो डिग्रेडेबल मट्रियल्स का इस्तेमाल मिलेट्स स्री अन्न को अपनाना मिनीबल कार्बन फूर्ट्प्रिंट वाले उत्पादों को खरीदना ऐसी कई चीजों को हम अपनी डेली लाइज का हिस्सा बना सकते हैं और बड़ा बदलाव ला सकते हैं और मैं मानता हूं क्रिश्चन कॉमुनिटी जो इतनी सोशली कॉंसियस होती है वो इस मिशन में प्रमुभूमी का निभा सकती है नेत्रुत्व कर सकती है और करीब लाएं यह तोहार हमारी डाइवर्सिटी में हमें एक जूट रखने वाल को मजबूत करें आप सब को मेरी तरफ से फिर से बहुत बहुत सुप्रावनाएं हैं और आप सब समय निकाल करके आए और आप मुंबई से स्पेशली उस आयू में भी दोड़ करके आए वसे मुझे आप में से कही हों कि निरंतर आशिरवाद मिलते रहते हैं मुलाकात मारतर्शन मिलता रहता है कि आज सब को एक साथ मिलने का मोका मिला मैं फिर एक बार आपको धन्यवाद करता हूं मैं इन बच्चों का विशेश रुप से आभ़ार व्यक्ते करता हूं कोहनों ने आज की हमारे इस पर्ब को अपने स्वर से अपने भावनाओं से और मजबूत बनाया है इन बच्चों को मेरा बहुत बहुत आशिरवाद धन्यवाद